वीडियो देख रहा था तीन चार दिन पहले की कि आठ नौ लोग उनके गए उमेश जी के, उसके बाद में ढाई सौ तीन सौ लोग वे गए, वो वहाँ से दुम दबा के भाग गए कि आज उमेश जी के साथ वही लोग हैं जिन्होंने प्रणव जी को खराब किया। आप मेरा इंटरव्यू ले रहे हैं, इसमें शासन प्रशासन क्या कर लेगा अगर मैं कुछ बोल दूँगा? सम्मानित हो क्योंकि आप उमेश कुमार जी अब यहाँ का प्रतिनिधित्व कर रहे हैं, वो चार बार के विधायक रहे हैं, लेकिन हाँ कुंवर प्रणव सिंह चैंपियन विकास पुरुष थे, विकास पुरुष हैं और ये इस खानपुर विधानसभा की जनता के मुँह से दोबारा से ये आवाज़ उठने लगी है। सभा विकास के मामले में रुक गई है, इसमें कोई दो राय नहीं है कि जितना काम कुंवर प्रणव सिंह चैंपियन ने इस खानपुर विधानसभा में किया है किसी ने नहीं किया।
नमस्कार, स्वागत है आपका Rahi news में। मैं आपके साथ संदीप पोईवाल। जैसे कि आपको पता है, हम समय समय पे आपकी मुलाकात करवाते रहते हैं। आज भी हम आपकी मुलाकात करवाने जा रहे हैं रवि राणा जी से, जो कि मण्डल अध्यक्ष भाजपा ढंढेरा से हैं और जो जनसंपर्क अभियान इनके द्वारा चलाया जा रहा है और इनकी सरकार के द्वारा चलाया जा रहा है, भाजपा सरकार के द्वारा चलाया जा रहा है। और दूसरे आठ तारीख में भाजपा का जो कार्यालय का उद्घाटन करने के लिए मुख्यमंत्री जी आ रहे हैं, क्या तैयारी है और किस तरीके से जुटे हुए हैं ये लोग जनसंपर्कों में, सब बातों की जानने के लिए हम मिलते हैं रवि राणा जी से। जी नमस्कार रवि राणा जी।
धन्यवाद संजीव भाई।
आ, रवि राणा जी, जनसंपर्क अभियान चल रहा है, आ, क्या है ये पूरा जनसंपर्क किस तरीके से? अभी क्योंकि अभी राहुल गांधी ने भी भारत जोड़ो यात्रा चलाई थी, कहीं उसी की तर्ज पे तो जनसंपर्क अभियान नहीं है?
नहीं नहीं, राहुल गांधी जी की भारत जोड़ो यात्रा के तहत ये अभियान नहीं है। नौ साल बेमिसाल भारतीय जनता पार्टी ने इन नौ वर्षों के अंदर जो आम जनमानस के लिए जो कार्य किए हैं वो आम जनमानस तक पहुँचे हैं और उन सब उपलब्धियों को लेकर भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता आम जनमानस के बीच में जाने वाले हैं, पब्लिक के बीच में जाने वाले हैं। और ये हमारी जो है महाजन, जिन जिन लोगों लाभार्थियों को इस चीज़ का लाभ मिला है उन लोगों से हम संपर्क करेंगे, उन लोगों को बताएँगे कि सरकार के द्वारा आप लोगों को ये लाभ मिला, ताकि आने वाले समय में इन सब चीज़ों के बारे में जो नहीं जानता उन लोगों को पता लग सके कि भारतीय जनता पार्टी ने कहाँ तक कार्य किए हैं।
जी, तो अभी जनसंपर्क अभियान के साथ ही साथ आपका जो कार्यालय है, भाजपा का कार्यालय है, यहाँ पे रुड़की के अंदर नहीं था, उसका भी उद्घाटन है, उसके बारे में क्या तैयारी चल रही है?
देखिए, बड़ी खुशी की बात है कि जब से हमारा संगठनात्मक जिला रुड़की अलग हुआ है और हमें एक कार्यालय की आवश्यकता भी थी, और इसकी सबसे बड़ी मैं आपको बताऊँ कि खुशी की बात यह है कि पंद्रह हज़ार स्क्वायर फीट लैंड एरिया में शायद उत्तराखंड के अंदर ये पहला या दूसरा कार्यालय इतना बड़ा कार्यालय है जो रुड़की के अंदर बनने जा रहा है, जिसके अंदर सारी चीज़ की सुविधाएँ होंगी, सभी के बैठने की व्यवस्थाएँ, कॉन्फ्रेंस हॉल, कॉलिंग, और जिसका उद्घाटन करने के लिए माननीय मुख्यमंत्री जी, माननीय प्रदेश अध्यक्ष जी, माननीय सांसद जी और हमारी पार्टी के बहुत सारे वरिष्ठ नेता और वरिष्ठ मंत्री आठ तारीख में साढ़े दस बजे सुबह यहीं दिल्ली रोड पर आने वाले हैं। तो उसके लिए मैं आम जनमानस से, जनता से और पार्टी के बूथ स्तर के कार्यकर्ता से लेके मण्डल अध्यक्ष तक, ज़िले तक जितने भी लोग हैं सब लोग जुटे हुए हैं और इसमें सहभागिता करेंगे।
जी रवि राणा जी, अभी आप ही ने कहा है कि जनमानस से जनसंपर्क कर, करने के बाद हम सरकार की उपलब्धियाँ बताएंगे। तो अगर जो बात करी जाए खानपुर की, तो खानपुर में तो लोगों का कहना यह है कि जितने भी विकास कार्य हुए हैं वो उमेश जी ने करवाए हैं।
<laughs> संदीप भाई, ये तो एक हंसी का विषय है। मैं उन लोगों से कहना चाहता हूँ कि आप खुली डिबेट करिए, जहाँ पर मंच लगाना चाहते हैं वहाँ पर मंच लगाइए और आप उमेश जी की उपलब्धियाँ बताइए कि आप उन्होंने क्या काम किए हैं, और मैं अपनी भारतीय जनता पार्टी की उपलब्धियाँ बताता हूँ कि हम लोगों ने क्या काम किए हैं।
अभी अगर जो पानी की निकासी को लेके ही बात कर ली जाए तो आ, उसके लिए भी माननीय त्रिवेंद्र सिंह रावत जी से जो लेटर हुआ था उसमें भी उमेश जी ने कहा कि हमने करवाया था, वो लेटर को भी जारी किया उन्होंने सोशल मीडिया पर।
कब जारी किया? कब जारी किया?
अभी कुछ दिन, कुछ टाइम पहले जारी किया है।
आपने आपने वो आप,
और पानी निकासी जो रद्दी नाला नगला इमरती में जाता है, वो सारी योजनाएं उमेश जी ने करवाई है।
संदीप भाई, आपने वो लेटर पढ़ा है? आपने उस लेटर पे पढ़ा होगा माननीय मुख्यमंत्री 2019 की घोषणा के अनुसार।
हम्म।
और माननीय विधायक जी कब बने?
हम्म।
कौन से वर्ष में माननीय विधायक उमेश जी यहाँ पर विधायक बने?
हम्म, दो हज़ार इक्कीस में।
तो जनता को कब तक बेवकूफ़ बनाओगे?
हम्म।
आज मैं आज मैं हमेशा इसी बात की लड़ाई लड़ता हूँ कि आप जनता को बेवकूफ़ बनाना छोड़ दीजिए। आपने मोटरसाइकिल की, मोटरसाइकिल को आपकी मोटरसाइकिल से कोई लेना नहीं है जनता को। आपने कोई बच्चा खेल रहा है उसकी वीडियो बना के डाल दी, बच्चे से इतना प्यार, बच्चे उन चीज़ों से नहीं। आप ये बताइए ना कि आपने ग्राउंड पे क्या किया। आप लोगों की कमियां ढूंढते हैं, पहले आप अपनी कमियां बताइए। आपने अभी बहुत दस पंद्रह दिन पहले एक वीडियो जारी करके कहा था कि किसी भी अदालत के अंदर मेरे पे अगर बलात्कार का केस हुआ मैं रिजाइन कर दूंगा। क्यों नहीं दे रहे? अब तो सारे सबूत मीडिया ने भी दे दिए और लोगों ने भी दे दिए, क्यों इस्तीफा नहीं दे रहे? अब ये खानपुर की भोली वाली जनता आपके बहकावे में आने वाली नहीं है और अब जो है लड़ाई आर पार की है और जिस भी तरीके से आप चाहोगे उस तरीके से आपको जवाब दिया जाएगा।
तो क्या इसी बात को लेके जो पूर्व विधायक है प्रणव सिंह चैंपियन, वो आ, खुला चैलेंज कर रहे हैं, इनको खुला ललकार रहे हैं और यहाँ तक भी कह दिया प्रणव सिंह ने कि पांच बाप हैं, छठा मैं हूँ, तो वो पांच बाप कौन है?
देखिए, इस विषय में मैं कुछ कहना नहीं चाहता, वो उन दोनों की आपस की पर्सनल की लड़ाई है, उस लड़ाई में मैं पढ़ना नहीं चाहता। अब उन लोगों का क्या है कि कभी उमेश जी बोलते हैं, कभी विधायक जी प्रणव जी बोलते हैं, ठीक है, वो उन दोनों की एक पर्सनल लड़ाई है। लेकिन आज मैं उमेश जी से भी कह देना चाहता हूं कि जो लोग उनके साथ लगे हुए हैं ना, पहले ये सारे के सारे यही लोग थे जो कुंवर प्रणव जी के साथ थे, ठीक है, और यही स्थिति इसी कारण आप जिन चीज़ जो मुद्दों को लेके यहाँ पर चुनाव में आए थे इन्हीं कारण से उनका होता है। लेकिन आज की स्थिति यह है कि उनसे ज़्यादा आपने यहाँ पर क्या नाम जो है गंदगी मचाई हुई है इस विधानसभा के अंदर, और वही लोग आपको जो है यहाँ पे संरक्षण दे रहे हैं।
रवि जी, आपका कहना है कि उमेश जी का और प्रणव जी का आपसी विवाद है, लेकिन इस आपसी विवाद का कहीं खानपुर की जनता को तो खामियाजा नहीं भरना पड़ेगा?
भुगत रही है। आप बताइए ना विकास कहाँ हो रहा है, आप बताइए काम कहाँ हो रहा है, कौन सा काम कराया उमेश जी ने?
हम्म।
सिर्फ सोशल मीडिया में हेलीकॉप्टर में घूमने से या बड़ी बड़ी गाड़ियों में घूमने से विकास नहीं होता, ठीक है। आप एक चीज़ तो बताइए कि मैंने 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 ग्राउंड पे एक चीज़ दिखाई है कि मैंने ये देखिए, मैं विधायक बनने के बाद आज एक साल से ज़्यादा का समय हो चुका कि आज विधायक बनने के बाद मैंने ये कार्य कर दिया।
लेकिन जैसे जैसे उनके समर्थक और उनके समर्थक आमने सामने हो रहे हैं और समर्थकों की बहस हो रही है। अभी गुजर सभा ने भी उमेश जी के पक्ष में ही प्रेस कॉन्फ्रेंस करी है, फिर ब्राह्मण समाज ने भी करी है।
देखिए, अब मैं क्या कहूँ, अगर बात को कहूँगा तो फिर बहुत ज़्यादा बात बढ़ जाएगी। किन्हीं चार लोगों से समाज नहीं चला करता, किन्हीं चार आदमियों से संगठन नहीं बना करता। संगठन होता है, बहुत बड़ा दिल करना पड़ता है, उनके लिए बहुत बड़े विचार करने पड़ते हैं, ठीक है। और ये तो क्षमताएं बताती हैं कि कौन किसके साथ है और आने वाला समय बताएगा।
जी। आ, कहीं ना कहीं अगर एक छोटी सी बात और आ रही है, जैसे इन दोनों ने विवादित बयान दे के आपस में समर्थकों को लड़वाने का काम कर रहे हैं, तो इसमें शासन प्रशासन की भूमिका होनी चाहिए, एक दूसरे के मतलब शासन प्रशासन को ध्यान देना चाहिए इसमें या नहीं?
निश्चित होनी चाहिए शासन प्रशासन की, क्योंकि आज की स्थिति इस विधानसभा की बड़ी विस्फोटक है।
हम्म।
यहाँ पर कभी भी कुछ भी हो सकता है, ठीक है।
हम्म।
कार्यकर्ताओं के ऊपर टोंट कसना या कार्यकर्ताओं के ऊपर वो करना, अभी आप देखिए उस दिन, अभी मैं परसों चौथे की वीडियो देख रहा था तीन चार दिन पहले की, कि आठ नौ लोग उनके गए उमेश जी के, उसके बाद में ढाई सौ तीन सौ लोग वे गए, वो वहाँ से दुम दबा के भाग गए।
हम्म। हम्म।
अगर वहाँ पर वो उन लोगों के सामने होते तो स्थिति क्या थी, झगड़ा होता, निश्चित होता, ठीक है।
हम्म।
तो ये सब चीज़ें इन, इन दोनों को समझदारी का परिचय देकर दोनों को रोकना चाहिए।
हम्म। तो जो स्थिति परिस्थिति चल रही है, अगर जो भविष्य में ना करे कि कोई बड़ी घटना हो जाती है तो उसका जिम्मेदार कौन होगा? वो लोग जिन्होंने इनको जिता के भेजा है या वो ये लोग?
देखिए, आज का मैंने क्या बात कही कि आज उमेश जी के साथ वही लोग हैं जिन्होंने प्रणव जी को खराब किया।
हम्म।
प्रणव जी के साथ में वही लोग थे, आज वही लोग जवाब देना, वही लोग बताएं ना। और आज वही स्थिति आके उमेश कुमार जी के साथ लग के उन्होंने उमेश कुमार जी के साथ वो करना शुरू कर दिया,
हम्म।
ठीक है। तो नुकसान किसका है? आम जनमानस का। क्योंकि कारण क्या है कि वे उन लोगों को किसी को ठेकेदारी करनी है, किसी को किसी चीज़ की दलाली करनी है, किसी को थाने कोतवालियों की दलाली करनी है। इन चीज़ों को रोकना पड़ेगा और जब भी जाके इन चीज़ों पे विराम लगेगा।
रवि जी, भाजपा सर जी।
उन लोगों के अपने निहित, उन लोगों के अपने हित हैं, वो किसी उमेश जी के लिए किसी प्रणव जी के लिए नहीं कर रहे।
जी।
उन लोगों के अपने हित हैं।
जैसे भाजपा को अनुशासित पार्टी बोला जाता है और कुंवर प्रणव सिंह भी भाजपा के ही हैं, तो भाजपा पार्टी उनको समझाने का काम क्यों नहीं करती?
भारतीय जनता पार्टी देखिए, जब उनको छेड़ेगा कोई, आप बताइए, जब आपके मन में कोई किसी चीज़ का दर्द होगा तो वो निश्चित तौर पर बाहर निकलेगा। जब आप किसी को छेड़ोगे, आप किसी को कुछ कहोगे, ठीक है, आपके पास ये, इसका मतलब ये नहीं है कि आपके पास अगर बहुत बड़ा सेटअप है, आपके पास सोशल मीडिया, आपके पास छोटे-छोटे क्या नाम जो है चैनल्स के लोग हैं, आप उन्हें हायर करके क्या नाम जो है एक व्यक्ति के पीछे लगा दोगे, उल्टा सीधा बोलोगे, वो कब तक सहन करेगा? तो फिर बोलेगा ना।
लेकिन
और जब वो बोलता है तो फिर सबको दर्द होता है।
रास्ते तो और भी है ना, शासन प्रशासन का रास्ता है, कानून का है, रिपोर्ट का है।
शासन प्रशासन रिपोर्ट, अच्छा एक बात बताइए, अब आप मेरा इंटरव्यू ले रहे हैं, इसमें शासन प्रशासन क्या कर लेगा अगर मैं कुछ बोल दूंगा?
हम्म।
बताइए ना।
हम्म। नहीं, जैसे आपने बोला है कि प्रणव सिंह को छेड़ते हैं, तो छेड़ने का कानून का भी तो सहारा ले सकते हैं ना, अपने आप तीखा टिप्पणी कर रहे हैं।
नहीं, अब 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 मैंने आपको क्या बात कही, यही ऐसे ही तो है।
हम्म।
अब उनके जो चैनल वाले हैं वो कुछ उल्टा सीधा जाके बोलते हैं, वो कुछ बोलते हैं, जब भावनाएं जब आदमी की निकलती हैं तो कुछ ना कुछ निकलता है मन में।
जी। हम्म। अच्छा, एक बात और भी देखी गई है कि आज तक जो भी चल रहा है खानपुर विधानसभा के अंदर, जो भी तीखा टिप्पणी चल रही है, ये आपस में फेसबुक फेसबुक में करते हैं, मीडिया में करते हैं, लेकिन आमने सामने नहीं होते, क्या कारण है?
ये तो वही लोग बता सकते,
ऐसा तो नहीं है कि कहीं इनकी पुरानी दोस्ती याद आ जाती?
ये वही लोग बता सकते हैं, ये तो वही लोग बता सकते हैं ना।
हम्म। हम्म।
लेकिन इन इस सारी लड़ाई में खानपुर विधानसभा का नुकसान हो रहा है।
हम्म।
खानपुर विधानसभा विकास के मामले में रुक गई है, इसमें कोई दो राय नहीं है कि जितना काम कुंवर प्रणव सिंह चैंपियन ने इस खानपुर विधानसभा में किया है किसी ने नहीं किया। आज तक नखून बराबर भी काम नहीं कर पाए उमेश जी इस विधानसभा के अंदर। आज की स्थिति विकट है। जिन मुद्दों पे उन्हें बोलना चाहिए आज तक नहीं बोले, जिन मुद्दों पे बोलना चाहिए। आज सारे गांव में पानी की समस्या है, बताइए आपने अतिक्रमण के ऊपर बोला क्या?
हम्म।
बताइए, आप जवाब दीजिए। अगर कहीं जोड़ खुद रहा, आप फोटो खिंचवाने के लिए तो चले जाते हो, बताइए आपने कितनी बार लेटर शासन प्रशासन को दिया? बरसात आने वाली है, क्षेत्रों में जिन लोगों का नुकसान होता है, मिलाप नगर में वो बच्चा दब के मर गया था, बताइए आपने क्या किया?
हम्म।
उस बच्चे से अगर आप पूछोगे तो और उमेश कुमार जी ने उन्हें डांट के भेजा।
अच्छा। हम्म।
आप काहे के विधायक हो? आपको तो हर आया आपका पक्षी है चाहे आपका विपक्षी है, आपको हर आदमी की सुननी पड़ेगी और काम करना पड़ेगा, और नहीं करोगे तो फिर विरोध भी झेलना पड़ेगा।
लेकिन पानी की निकासी तो करवा करवा दिया, मंजूरी भी मिल गई है कि जो रद्दी नाला है नगला इमरती से होते हुए सलानी नदी पे जाएगा।
ये किसने करवाई है?
उमेश जी बता रहे हैं कि हमने करवाई है।
<laughs> चलिए मैं उमेश जी से बोलता हूँ, उमेश जी अगर आपने करवाई है ना हम लोग तो लगे हुए, हमने काम किया और कागजों के साथ इसके प्रूफ भी देंगे। जब से विधायक बने हैं इन पेड़ों की परमिशन होनी थी कटने की, नाले की। जब आप इतना बड़ा अपना बताते हो कि मैं ये हूँ मैं वो हूँ, आज तक इन पेड़ कटने की परमिशन तक नहीं करवा पाए क्षेत्रीय विधायक, जिसकी वजह से नाला नहीं बन पाया। अगर वो सक्रिय होते, अगर उन्हें पता होता, अपनी जिम्मेदारियों का पता होता, तो आज इस नाला बनने से खाली ढंढेरा क्षेत्र की निकासी ना होती। आज इस नाला बनने से आप ये देखिए, यहाँ से लंढोरा, ढंढेरा, आगे जाके जितना भी है थिथोला, इन सब, इन पूरे क्षेत्रों की पानी की निकासी हो जाती। लेकिन आपने तो इन सब चीज़ों को, आपने तो शोबाजी करनी है, आपने तो ड्रामेबाजी करनी है, आपने कभी यहाँ पे क्या नाम जो वैन दिखा दी ला के, कभी ओडी में बैठ के लोगों को दिखा दिया मेरे पास ये कार है, उससे थोड़ी ना विकास होगा। अरे उन सुविधाओं का लाभ आप ले रहे हो, आम जनमानस को क्या लाभ दिया आपने? आपने चार बच्चे गोद लिए थे, बताइए। मैं परसों उनका इंटरव्यू देख रहा था, क्या हुआ उनका? अभी कैंप लगा था वहां, उनके चेले बाद में ठीक है आपके पास सेटअप है, उन्हें डरा धमका के, में तो बेचारे गरीब लोग थे, एनजीओ वाले, महिलाएं, उनके मिठाई तक के डब्बे तक उठा लाए। आप अपने कार्यकर्ताओं को नहीं रोक पा रहे, तो आप देख सकते हो कि इस विधानसभा की स्थिति क्या है। और लेकिन अब मैं बोल देना चाहता हूं विधायक जी, अब ऐसा होने वाला नहीं है और भारतीय जनता पार्टी का कार्यकर्ता सड़कों पे उतरकर आपकी हर चीज की पोल खोलेगा। या तो अपनी कार्यशैली चेंज कर लो और अपने साथ के जो लोग हैं, अपने जो टुच्चे लोग अपने साथ लगा रखे हैं, क्योंकि मुझे पता है मुझे इसका भी विरोध झेलना पड़ेगा जो मैंने शब्द बोले हैं। कुछ लोग उन्होंने टुच्चे लगा रखे हैं क्योंकि उन लोगों को सिर्फ दलाली करनी है आप लोगों की, आप लोगों से काम लेने के लिए, क्योंकि उनका खर्चा वहाँ से चलता है। क्योंकि मैं पहले प्रणव जी के कर रहे थे, आज आपकी कर रहे हैं, ठीक है। उन लोगों को भी आपको समझाने की जरूरत है और आपको सावधान रहने की जरूरत है।
तो जनता से क्या अपील करना चाहोगे इन दोनों नेताओं के बारे में जो टीका टिप्पणी चल रही है, जनता से क्या अपील करना
देखिए, खानपुर की जनता बड़ी नरम और बड़े दिल की है। मैं आम जनमानस से और खानपुर विधानसभा की जनता से, देखिए आप इन झमेलों में मत पड़िए। अगर हमारी लड़ाई है, हमारी लड़ाई विकास की है, हमारी लड़ाई समृद्धि की है, आप इन चीज़ों के लिए लड़िए। और कोई किसे क्या कह रहा है क्या नहीं कह रहा है, इस चीज़ में हमें पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। और सद्भाव के साथ इस विधानसभा में रहिए। और दोनों माननीय विधायक कुंवर प्रणव सिंह चैंपियन जी को भी और उमेश जी को भी मैं करमबद्ध हाथ जोड़ के निवेदन करता हूं कि उन लोगों से सावधान रहिए कि जो लोग आपको आकर उकसा रहे हैं और जिन लोगों के आकर कभी कोई कुछ बोल देता है, कभी कोई कुछ बोल देता है। आज आप दोनों यहाँ के इस विधानसभा के सम्मानित हो, क्योंकि आप उमेश कुमार जी अब यहाँ का प्रतिनिधित्व कर रहे हैं, वो चार बार के विधायक रहे हैं। लेकिन हाँ, कुंवर प्रणव सिंह चैंपियन विकास पुरुष थे, विकास पुरुष हैं और ये इस खानपुर विधानसभा की जनता के मुंह से दोबारा से ये आवाज़ उठने लगी है, क्योंकि उनके जाने से लोगों को पता चल चुका है जो विकास की गाड़ी यहाँ पर चल रही थी वो रुक चुकी है।
जी, बहुत बहुत धन्यवाद रवि जी। तो सुना आपने, ये थे रवि जी जिन्होंने जनता से अपील की है कि जो नेता लड़ रहे हैं उनके रगड़े झगड़े में ना पड़िए, और साथ ही उमेश कुमार जी से और प्रणव जी से भी अपील की है कि जो लोग आपको आके भड़काने का काम करते हैं उन लोगों के भड़काए में ना आए, और खानपुर में जो विकास की गंगा बहनी चाहिए थी वो कार्य पूरे करवाएं, और साथ ही क्या नाम लोगों के भड़काए में आके खानपुर की जनता का विनाश ना करें। तो इसी के साथ बने रहिए Rahi news में, इसी तरीके के खास शख्सों के साथ फिर मिलवाते रहेंगे आपको। जब तक के लिए दीजिए इजाज़त। जय हिंद, जय भारत, जय उत्तराखंड।